Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं अनुभा और आज हम बनाएंगे आम पने वाली रसभरी या bagja. कैसे बनाएंगे वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो यहाँ पर मैंने लिया है कुकर। कुकर में दो kacche aam या कैरी डालेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, बिल्कुल ज़रा सा, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। इसके बाद हम इन आम को पकने देंगे तो तीन से चार सीटी दे देंगे और जब तक हमें इनको कुक करना है तो गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम आम को कुक करेंगे। तो ये देखिए आम हमारे पक चुके हैं। अब हम इन्हें एक किसी बोल में निकाल लेंगे और बीच से कट कर लेंगे जिससे कि ये ठंडे हो जाएं। अगर आपके आम में गुठली है तो गुठली निकाल दें, लेकिन उसका सारा जो पल्प है या गूदा है उसको बाहर निकाल दें और गुठली फेंक दें। तो इस तरीके से हमें आम को अच्छे से इसका जो पल्प है वो निकाल लेना है और छिलके भी हम निकाल देंगे। आप चाहें तो छिलके छील के भी सीटी लगा सकते हैं। तो ये देखिए मैंने छिलके निकाल दिए हैं और इसका पूरा पल्प निकाल लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक मिक्सर का छोटा वाला जार लेंगे और जार में ये सारा पल्प डालेंगे। पल्प डालने के बाद हम इसमें थोड़े से मसाले वगैरह मिलाएंगे। तो मसालों में बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डालने हैं। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा सादा नमक प्लेन, और इसके बाद डालेंगे थोड़ा सा धनिया पत्ती, थोड़ा सा डालेंगे इसमें भुना हुआ जीरा और काला नमक थोड़ा सा, और इसमें आप शक्कर डाल सकते हैं। तो मेरे पास पिसी हुई शक्कर है, मैं वो डाल रही हूँ, आप खड़ी शक्कर भी डाल सकते हैं। इसका अच्छे से एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए इसका पेस्ट तैयार हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और ट्रांसफ़र करने के बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो आपको इसमें मतलब इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, उतना पानी मिलाइए जितने कि जितने में आपको इसमें इससे नमक का और शक्कर का टेस्ट बराबर अच्छा आए। तो ये देखिए इसमें मैं लगभग तीन गिलास पानी मिला दूँगी, जिससे कि ये एकदम मतलब जो पन्ना बनता है उसके उस लिक्विडिटी का हो जाएगा। तो आप ये देखिए ये एकदम अच्छे से मिला दिया है मैंने और अब मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। पानी ऐड करने के बाद हम इसे साइड में रख देंगे। और जैसे कि मैं आपके साथ पहले भी एक टाइप के bagja शेयर कर चुकी हूँ, मठा वाले, और जैसे छाछ बोलते हैं, छाछ वाले, या आप उसको दही का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये दूसरी रेसिपी है, ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। तो bagja बनाने के लिए मैंने एक बोल लिया है। बोल में हम एक कटोरी बेसन डाल देंगे। बेसन डालने के बाद हम इसमें सिर्फ़ और सिर्फ नमक मिलाएंगे, सादा नमक मिलाने के बाद थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और पानी ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से एक विस्कर की हेल्प से घोल देंगे। तो इसका एक फ़ाइन पेस्ट तैयार करेंगे। और देखिए इसका जो हमें कंसिस्टेंसी रखना है वो एकदम फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का नहीं रखना है, हल्की सी इसमें हमें थिकनेस रखनी है। तो आप ये देख सकते हैं किस टाइप से हम इसमें एकदम बिल्कुल फ्लोइंग नहीं करा है।
तो इस टाइप से हमें एक इसको रखना है। अब हम क्या करेंगे, एक बॉटल लेंगे। तो ये सॉस वाली बॉटल है। इस बॉटल में जो हमारा ये बैटर है उसको डाल देंगे। बैटर डालने के बाद हम क्या करेंगे कि इसका ढक्कन बंद कर देंगे और ढक्कन बंद करके हम फिर इसके Bagja बनाएंगे। तो देखिए इसकी कंसिस्टेंसी मैंने कितनी रखी है, ये अपने आप पूरा नहीं गिर रहा है, एकदम थिक है। तो इसको अच्छे से आपको इसका जब बैटर प्रिपेयर करें तो अच्छे से विस्कर की हेल्प से मिलाएं, जिससे कि इसमें लम्स ना रह जाएं। अब हम ढक्कन बंद करके क्या करेंगे, गैस की तरफ जाएंगे। तो देखिए पूरा साफ़ कर दिया मैंने, पूरा भर दिया है। गैस की तरफ जाएंगे और इसे बनाना स्टार्ट करेंगे। सो Bagja बनाने के लिए मैंने एक पैन में ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है और अब हम इसमें जलेबी के तरीके के Bagja बनाएंगे। तो आप ये देख सकते हैं इस तरीके से हमें Bagja बनाने हैं। तो इसी तरीके से हम सारे Bagja बना लेंगे। और बिल्कुल गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। मीडियम टू लो फ्लेम पर हम इसे अच्छे से कुक करेंगे। तो जब भी आप Bagja या जलेबी कुछ भी बनाएं तो ध्यान रखें कि आप गहरी तल की तलाई कढ़ाई ना लें, थोड़ा सा फ्लैट कढ़ाई लें। इससे कि क्या होगा, आपको बनाने में भी आसानी होगी और ये बहुत आसानी से सिक भी जाएंगे। तो देखिए इस तरीके से इसे मैं अल्टा पलटा के सेक लूँगी और सारे Bagja ऐसे ही बना लेंगे। थोड़ा सा स्पेस था यहाँ पर तो मैं एक Bagja और डाल देती हूँ, तो ये सिक जाएगा। तो आपको क्या करना है, जब आप इसे सेकें तो गैस का फ्लेम आप लो रखें, मीडियम रखें, क्योंकि क्या होगा अगर आप इसे तेज़ फ्लेम पे सेकेंगे तो ये बाहर से तो इनका कलर चेंज हो जाएगा लेकिन अंदर से इनका कलर चेंज नहीं होगा और फिर ये खाने में बहुत टेस्टी नहीं लगेंगे। तो इसको आप दाल राइस के साथ सर्व करें, ऐसे भी आप कोई आ जाए आप उन्हें भी ये सर्व कर सकते हैं। ये बहुत टेस्टी लगते हैं, खट्टा मीठा आम का पानी और Bagja. तो ये रेसिपी मेरी बहुत फेवरेट है। मैं इसे गर्मियों में पाँच से छः बार तो बना ही लेती हूँ। हमारे घर में ये सबको पसंद आती है। I hope आपको भी ये रेसिपी पसंद आएगी। सो ये देखिए मैंने आप देख सकते हैं कितने धीमी आंच पे मैं इसे पका रही हूँ पलट पलट के, जिससे कि ये बिल्कुल जले ना और अंदर तक अच्छे से पक जाएँ। तो ये देखिए कितने अच्छे से हम इन्हें पका रहे हैं। और अब हम क्या करेंगे, एक एक करके इन्हें निकाल लेंगे। देखिए इनका कलर चेंज हो गया है। एक एक करके इनको अच्छे से निकाल लेंगे और इन्हें जो हमारा आम पना है उसमें हम डाल देंगे। तो इन्हें आप एक एक घंटे करीब डला रहने दें। ये पानी में, आम के पना में या आम के पानी में अच्छे से फूल जाएंगे। फिर आप इन्हें सर्व करें और ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। आप इन्हें दो से तीन दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। I hope आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। Thank you.